Hello everyone, my name is Manish. मैं इस वीडियो पर बात करने वाला हूं छत्तीसगढ़ बोर्ड परीक्षा 2023 कक्षा बारहवीं विषय हिंदी सेट सी जो आज पेपर हुआ इसके बारे में आपको बताने वाला हूं। तो स्टूडेंट वीडियो को लाइक शेयर और यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर ले। पीडीएफ अगर डाउनलोड करना है तो इसके लिए कुटुम्ब ऐप को डाउनलोड कर ले। कुटुम्ब ऐप पर आपको इंग्लिश का इम्पोर्टेंट क्वेश्चन और भी चीज़ वहाँ पर स्टडी मटेरियल मिल जाता है, तो उसको आप लोग डाउनलोड कर ले। वहाँ पर आपको सर्च करना है Parmeshwari Mam। समय था तीन घंटे का पेपर था, अस्सी अंकों का पूर्णांक था। किस तरह से पेपर आया था इसका हम लोग इस पर एनालिसिस करते हैं। निर्देश सभी प्रश्न हल करना अनिवार्य। प्रश्न पत्र के प्रश्नों को तीन खंडों पर क, ख और ग में बांटा गया था। क खंड में आपको दो प्रश्न था, अपठित काव्यांश और अपठित गद्यांश सोलह अंकों का था। खंड ख पर पाँच अंकों का पांच प्रश्न है जिसके चार प्रश्नों में विकल्प दिए गए हैं। इन खंड में बीस अंकों का प्रश्न था। आरोह खंड से बत्तीस अंकों का प्रश्न और वृत्तांश से बारह अंकों का प्रश्न पूछा गया था। तो अधोलिखित अपठित गद्यांश को पढ़कर इस पर आधारित प्रश्नों के उत्तर करना है। बातचीत करने की कला, उसकी सूझबूझ और वाक्पटुता व्यक्ति की शोभा है। तो यहाँ पर आपके प्रश्न दिए गए। व्यक्तित्व को आकर्षक कौन बनाता है इसके बारे में, व्यक्तित्व के बारे में आपको तो यहाँ पर आपको उत्तर मिल रहा है बातचीत करने की कला, उसकी सूझबूझ, वाक्पटुता व्यक्तित्व की शोभा जो उसे आकर्षक बनाता है। ये आपको यहाँ पर मिल गया होगा। इस तरह से उत्तर को निकाला जाता है, देखा जाता है। श्रेष्ठ वक्ता की क्या विशेषता होता है, तो श्रेष्ठ वक्ता के बारे में आपको बताना है। तो श्रेष्ठ वक्ता यहाँ पर आपका आया है अपार जन समूह यानी लोगों के समूह को मुग्ध कर देता है, मित्र संबंधियों, समाज व संस्था के बीच सम्मान और स्नेह का पात्र बन जाता है। तो इस तरह से आप सभी उत्तर को आप निकाल सकते हैं। इसी तरह से आपको उत्तर को ढूंढना रहता है और भाषा का आपको अपनी भाषा को भी प्रयोग में लाना पड़ता है। तो इस तरह से आपको प्रश्न पूछे गए थे, आपको पढ़ के उत्तर देना है। कैसे लोग समय का दुरुपयोग करते, तो समय का दुरुपयोग करते हैं जो तिल का ताड़ बनाने जैसी बातें करते वे न केवल अपनी बल्कि दूसरों का समय भी नष्ट करते हैं। तो इस तरह से आपको पॉइंट मिल जाता है, इसका उत्तर आपको करना था। तो ये आपका हो गया व्यक्तित्व को आकर्षक कौन बनाता है, श्रेष्ठ वक्ता की क्या विशेषता होता है, कैसे लोग समय का दुरुपयोग करते हैं, श्रेष्ठ और कुशल वाचन के क्या मापदंड है, किस प्रकार के लोग श्रेष्ठ श्रोता बनने के लायक नहीं है। गद्यांश का आपको शीर्षक बताना है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि पहला लाइन बातचीत करने की कला, उसकी सूझबूझ और वाक्पटुता व्यक्ति की शोभा होता है। तो यहाँ पर आपको व्यक्तित्व के बारे में बताया गया और भाषा को बताया गया। मतलब यहाँ पर आप देख सकते हैं कि बातचीत यानी कि ये बातचीत करने की कला, इस तरह से आपको शीर्षक बताना था। शीर्षक आप कम बोलने वाला आपका क्या होता है, तो इसी में से ही आपको उत्तर ढूंढना है, यहीं पर आपका उत्तर मिलेगा। इसमें आपको एक शब्द लिखना था, अधिक बोलने वाला क्या होता है, एक अंक का प्रश्न। अधोलिखित अपठित काव्यांश को ध्यानपूर्वक पढ़कर प्रश्नों का उत्तर करना है। मैं तो मात्र मृत्तिका हूँ, जब तुम मेरे पैरों से रौंदते हो तथा हल के फाल से विदीर्ण करते हो तब मैं, आपको मिट्टी के बारे में यहाँ पर बताया जा रहा है, तब मैं धन्य धान्य बनकर मातृ रूपा बन जाती हूँ। यानी कि आपको धन और धान्य बनकर मातृ रूपा बन जाता हूँ, माता के समान हो जाता हूँ। जब तुम मेरे हाथों को स्पर्श करते हो तथा चाक पर चढ़ाकर घुमाने लगते हो तब मैं कुंभ और कलश बनकर जल लाती तुम्हारी अतरंग प्रिया हो जाती हूँ। जब तुम मेले में मेरे खिलौने रूप को आकर्षित होकर मचलने लगते हो तब तुम्हारी शीशी हाथों में पहुँच प्रजा रूप हो जाती हूँ। पर जब भी तुम अपनी पुरुषार्थ पराजित स्वतत्व से मुझे पुकारते हो तब मैं ग्राम्य देवत्व की चिन्मयी शक्ति हो जाती हूँ। यह सबसे बड़ा देवत्व है कि तुम पुरुषार्थ करते मनुष्य और मैं स्वरूप पाती मृत्तिका। रौंदे और जोते जाने पर मिट्टी किस रूप में बदल जाती है? रौंदे पर जोते तो धन्य धान्य बनकर आपका वो फसल उगाती है। मिट्टी प्रजारूपा कैसे हो जाती है? कुम्हार मिट्टी से क्या क्या बनाते हैं? पुरुषार्थ क्या होता है? तो ये आपको अपठित काव्यांश एकदम इस तरह से क्वेश्चन पूछा था जो आपको भावार्थ समझ गए थे, जिनके आधार पर ये उत्तर को करना था। फिर आपके सभी खंडों में जो निबंध था वो एक जैसे होता है आपका। पर उपदेश कुशल बहु तेरे, मेक इन इंडिया, इसको मैंने आपको कुटुम्ब ऐप पर भी बताया था। ये कुछ टॉपिक दिए थे, 10-12 टॉपिक जिसको आपको करना था, उसी के आधार पर यहाँ पर प्रश्न आया है। फिर प्रश्न क्रमांक 4, सड़क चौड़ीकरण के नाम पर पेड़ों की अंधाधुंध कटाई कर हरियाली को नुकसान पहुंचाया जा रहा है। धनाकर्षण कराते हुए दैनिक समाचार पत्र के संपादक को पत्र लिखना है, 5 अंकों का पूछा गया था। ये भी आपको बताया था कि इस तरह के क्वेश्चंस हो सकते हैं और भी टॉपिक आपको दिया गया था, तो आपको एक का प्रारूप याद करके आपको सभी को उसी आधार पर आपको विचार प्रस्तुत करना था। फिर आपका है पत्रकारिता संचार किसे कहते हैं, तो संचार कम्युनिकेशन क्या होता है इसके बारे में आपको बताना था। इंटरनेट की उपयोगिता या लाभ, वॉचडॉग जो सरकार के कामकाज के निगरानियों के लिए जो पत्रकारिता होती है, पूरा छानबीन किया जाता है, वो वॉचडॉग पत्रकारिता होता है। एक अच्छे संपादक जो लिखने का गुण होता है, क्या-क्या हो सकता है इसके बारे में आपको उत्तर करना था। तो ये खंड आपके लिए आसान था। फिर छः में पूछा गया किसी नाटक में संवाद का क्या महत्व होता है, लिखिए। कहानी लेखन के स्पष्ट करना है, महत्व को इम्पोर्टेंस क्या होता है। सामाजिक मूल्यों का संकट विषय पर आलेख लिखना था। गांव का शहरीकरण, गांव गांव नहीं रहे, आपको बताया था टॉपिक जो, उसी के आधार पर आपको यही प्रश्न पूछा गया है। फिर काव्यांश को पूछा गया है, पाठ के काव्यांश से कविता एक खिलौना है फूलों के बहाने, कविता का खिलना भला फूल क्या जाने, बाहर भीतर इस घर उस घर बिना मुरझाए महके माने फूल क्या जाने। तो कविता रचने और फूल खिलने में क्या समानताएं होती है लिखिए, इसको आपको दोनों को बताना है। कविता और फूलों में कौन कम प्रभावशाली और कौन अधिक प्रभावशाली है, काव्यांश के आधार पर स्पष्ट करना है। शीर्षक और कवि का नाम इसका बताना था। फिर आपका है निम्नलिखित काव्यांश को पढ़कर प्रश्नों के उत्तर करना है। हरसी राम भेटू हनुमाना अति कृतम्य प्रभु परम सुजाना, तो से लेकर ये पूरा इसका आपको एक प्रश्न आपके भाव सौंदर्य पर दिया जाता है, इसके पूरा आपको समझना है और इसके भाव को स्पष्ट करना है, कौन सा मुहावरा आया है, अर्थ लिखकर वाक्यों में प्रयोग करना है। दो दो अंक के दो प्रश्न आए थे। बच्चे किस बात की आशा में ऋणों को झांक रहे होंगे, तीन अंक का प्रश्न। छोटे चौकों ने खेत को कागज का पन्ना कहने में क्या अर्थ निहित है। फिर आपको गद्यांश को पढ़कर उत्तर देना। चार्ली, चार्ली चैपलिन की पाठ से ये प्रश्न पूछा गया था, पूरा गद्यांश आपको दिया गया था। इस गद्यांश के आधार पर जो प्रश्न था उनके आपको उत्तर करना था। चार्ली का सबसे बड़ा चमत्कार कौन सा है और क्यों? चार्ली का सबसे बड़ा चमत्कार यही है कि फिल्मों को पागल खाने के मरीजों, यहाँ पर आप देख रहे हैं चमत्कार वर्ड आया है, उनकी फिल्मों को पागल खानों के मरीजों, विकल मस्तिष्क लोगों से लेकर आइंस्टीन जैसे महान प्रतिभा वाले व्यक्तित्व तक कहीं एक स्तर और कहीं सूक्ष्म रसास्वादन के अनुसार देख सकते हैं। तो इसको आपको छोटी लेंथ पर उत्तर देना था, तो ये आप लिख सकते हैं। इस तरह से आपको यहाँ पर तीन प्रश्न दिए गए थे। चार्ली को जीवन मूल्य कहाँ से मिले, वे कब तक उनमें रहे, चार्ली का बचपन कैसे था, उसके बारे में आपको उत्तर करना है, तो ये भी आपको यहीं पर से ही मिल जाता है।
सिख बीबी ने सफिया से क्या सौगात मंगाई? ख, पहलवान की ढोलक कहानी के किस किस मोड़ पर लुट्टन के जीवन में क्या क्या परिवर्तन आए? पानी दे गुड़दानी दे, मेघों से पानी के साथ साथ गुड़धानी की मांग क्यों की जा रही है? काले मेघा पानी दे के आधार पर लिखिए। निबंध लेखन की विशिष्टताएं लेखक के क्या लिखूं निबंध में बताई है, जो आख्यायिका लेखन से अलग करती उनकी विशेषताओं को स्पष्ट करना था। सिल्वर वेडिंग से प्रश्न हर साल आया गया आया हुआ है, तो इस साल भी आपको दिया गया है। सिल्वर वेडिंग कहानी के आधार पर यशोधर बाबू के व्यक्तित्व की विशेषताएं आपको बताना था। फिर आपको दिया गया था चौदहवें में आपको दो प्रश्न है। सिंधु सभ्यता साधन संपन्न थी पर उसमें भव्यता का आडंबर नहीं था, कैसे स्पष्ट करना है। जूझ कहानी के औचित्य पर विचार करते हुए स्पष्ट कीजिए क्या क्या यह शीर्षक कथा नायक के किसी केंद्रीय चारित्रिक विशेषता का उजागर करता है। तो इस तरह से आपको प्रश्न दिए गए थे। आपके हिसाब से प्रश्न पत्र कैसा था, आपने पेपर कैसे बनाया, आप अपना विचार प्रस्तुत कर सकते हैं, अपने एक्सपीरियंस को यहाँ पर कमेंट पर शेयर कर सकते हैं। आपको कुटुम्ब ऐप को डाउनलोड कर लेना है क्योंकि वहाँ पर मैंने इंपॉर्टेंट क्वेश्चन अपडेट कर दिए हैं। तो thanks for watching, subscribe the channel, thank you so much.